हेलो फ्रेंट्स कैसे आप सभी hope you all are doing good तो आज हम करने वाले हैं थर्ड ट्रैमेस्टर की कार्डियो एक्सरसाइज तो फाइनली अब हम पहुँच चुके अपने प्रेगनंसी के सबसे लास्ट एंड चैलेंजिंग फेस में आज जो एक्सरसाइज हम करने वाले हैं उसे करने से आपका बेबी pelvic position में move हो जाता है और अपने normal position जिसे हम head down position कहते हैं उसमें आ जाता है पिस कुछ और दिन आपको wait करने और आपका बेबी आपके हाथों में होगा तो थोड़ा patience रखिए और इस सारे exercise को जादी रखिए एक disclaimer देना चाहूंगी ये सारे exercise करने से पहले आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल कर ले अगर exercise करते होए आपको किसी भी तरीके कर discomfort होता है अनेजीनेस होता है तो आप तुरन discontinue कर सकते हैं तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं कर दो आपको कर दो आपको कर सकते हैं कर दो आपको कर दो कर दो झाल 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 झाल